हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग इस नए और प्यारे से यूट्यूब चैनल जिसका नाम है SHARE MARKET ZONE। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं SHARE MARKET में आने के बाद कौन-कौन सी गलतियाँ हैं जो हम लोग कर देते हैं और जो चार गलतियों के बारे में हम लोग आज डिस्कशन करेंगे कि ऐसी क्या जो चार गलतियाँ हैं जो हम लोग को बर्बाद कर सकती है SHARE MARKET में आकर। जी हाँ दोस्तों, SHARE MARKET में पैसा लगाकर सभी पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन चार गलतियाँ जो कर देते हैं लोग, उससे वो सारे लोग इन्वेस्टर जो है या ट्रेडर्स हो, चाहे नए हो चाहे Beginners हो, कोई भी इस गलती को कर सकता है। और Beginners खास करके ये गलती कर देते हैं और इससे उनका सारा फंड, सारा पैसा उनका जीरो हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये गलतियाँ आप लोग नहीं करना। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग SHARE MARKET में आना चाहते हैं या आ चुके हैं तो सबसे पहले आप लोग वीडियो को समझिएगा कि पूरा देखिएगा कि क्या नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये लगभग सभी लोग, सभी Beginners आकर SHARE MARKET में ये गलतियाँ कर देते हैं, कुछ चार गलतियाँ जो उनको भारी नुकसान हो जाता है शुरू में और वो निकल जाते हैं SHARE MARKET से और सोचते हैं कि SHARE MARKET ये वो है, गलत है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग गलत होता SHARE MARKET तो इन बहुत सारे लोग करोड़पति नहीं बनते। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग करोड़पति नहीं बनते। जो लोग ये माइंडसेट से आते हैं कि हम लोग को पैसा कमाना है तो वो कुछ नॉलेज, कुछ जानकर, जानकारी लेकर SHARE MARKET में आते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, हम लोग इससे पहले भी वीडियो बना चुके हैं कि SHARE MARKET में क्या क्या है, SHARE MARKET के कैसे वर्क होता है, तो वो चीज़ हम लोग बेसिक चीज़ बता दिए। लेकिन अब बेसिक चीज़ को SHARE MARKET में आकर, SHARE MARKET में आकर करना तो कि सब चीज़ जानते हैं, लेकिन जो नहीं करना वो कोई नहीं बताता है। जी हाँ दोस्तों, जो नहीं करना, जो खुद की एक्सपीरियंस से मैं बता रहा हूँ, जो गलती हो चुकी है वो आप लोग को बताऊँगा कि चार गलतियाँ जो कभी नहीं करिएगा SHARE MARKET में, आप लोग बर्बाद हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर बर्बाद नहीं होना है तो SHARE MARKET में ये चार गलतियाँ मत करिएगा। तो हम लोग धीरे-धीरे चारों गलतियों को, चारों चारों Lifetime rule है जो ये लोग चारों हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं आगे, तो बात करेंगे हम लोग पहले रूल से। जी हाँ दोस्तों, पहला रूल, पहला चीज़ जो हम लोग को नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, पहला चीज़ हम लोग को नहीं करना चाहिए जो हम लोग अभी बात करेंगे। पहला चीज़ है कि हम लोग तो SHARE MARKET में आ जाते हैं, उसके बाद पैसा लगा देते हैं कहीं भी बिना देखे समझे कि लगा देते हैं। और ज़्यादातर हम लोग पहले सोच लेते हैं कि ये Penny स्टॉक मतलब कि दो चार दस रुपया का स्टॉक है, इसको ले लेते हैं और ये जल्दी से पचास सौ हो जाएगा तो मेरा पैसा जल्दी बन जाएगा। तो सबसे पहला गलती यही होता है कि हम लोग छोटे स्टॉक को दो चार पाँच दस रुपया वाला स्टॉक को बाई कर लेते हैं और ये हम सोचते हैं कि कि ये बेहतरीन स्टॉक है, ये अच्छा स्टॉक है, नहीं जानते नहीं समझते हैं कि कैसा स्टॉक है, बस सस्ता मिला उठा लिए। तो सबसे बड़ा गलती यही है कि हम लोग पहला गलती ये करते हैं कि Penny स्टॉक उठा लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, Penny स्टॉक उठा लेते हैं। तो सबसे बड़ा गलती यही है, सबसे बड़ा गलती मिस्टेक हम लोग को ये नहीं करना है जो सब करते हैं, हम लोग ये नहीं करना है कि Penny स्टॉक पहले आते ही SHARE MARKET में Penny स्टॉक नहीं उठाना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिए, दो चार दस पचास बीस तीस ऐसे स्टॉक को उठाना ही नहीं है। जी हाँ दोस्तों, अगर पैसा कमाना है आप लोग को, बड़ा बड़ा पैसा बनाना, लाखों करोड़ों का पैसा बनाना है तो पहले आप लोगों को शुरू में शुरू में तो आप लोग को Penny स्टॉक से दूर रहना होगा। जी हाँ दोस्तों, Penny स्टॉक से दूर रहना होगा। जिस तरह से बता दिए दो चार दस बीस पचास वाला ऐसे स्टॉक को उठाना ही नहीं है। अगर इसको उठाना भी है तो आप लोग को एक्सपीरियंस तीन साल पाँच साल का मार्केट में एक्सपीरियंस हो जाए, मार्केट में पाँच साल आप लोग बिता लिए, उसके बाद आप लोग Penny स्टॉक दो चार दस पचास रुपये वाला स्टॉक में रिसर्च करेंगे। रिसर्च करने के बाद अच्छा स्टॉक लगेगा तो ये स्टॉक को खरीदेंगे और इतना ही ये पैसा डालेंगे इसमें कि कि पैसा डूब भी जाए, पर जीरो भी हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़े। जैसे पाँच सौ, दस हज़ार, दो हज़ार ऐसे डालेंगे कि पैसा चल भी जाए तो फ़र्क नहीं पड़े। तो पहले तो ये बात याद रखिए कि पहले तो दो चार दो चार साल पाँच साल Penny स्टॉक में जाना नहीं है। अगर Penny स्टॉक में जाना है तो हम लोग को मार्केट में कुछ समय बिताना होगा, तीन चार पाँच साल, उसके बाद हम लोग Penny स्टॉक में जाएंगे। तो पहला चीज़ आप लोग जानकारी ले लिए कि Penny स्टॉक में नहीं जाना है। फिर उसके बाद हम लोग दूसरा चीज़ बात करेंगे कि दूसरा चीज़ क्या है। जी हाँ दोस्तों, दूसरा दूसरा रूल हम लोग जानेंगे कि क्या करना है। दूसरा चीज़ ये है कि हम लोग कि जहाँ सोचते हैं कि अगर कि ये स्टॉक अच्छा है, जी हाँ दोस्तों, अगर मान लीजिए आप लोग समझ लीजिए कि Reliance है, Reliance स्टॉक अच्छा है, सब मान लिया कि Reliance स्टॉक अच्छा है, फिर भी अगर चल रहा समझिए Reliance स्टॉक चल रहा है सत्ताईस सौ पे और हम लोग यहाँ पे इसी को जितना भी हम लोग फंड में पचा मान लीजिए पचास हज़ार फंड में लेकर आएँ और सारा पैसा इसी स्टॉक में इसी रेट पर डाल दिए, अगर इसी रेट पे डाल दिए तो आप लोग समझिए कि सबसे बड़ा गलती ये कर रहे हैं कि एक ही रेट पे सारा पैसा डाल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग के पास पचास हज़ार है ही और आप पचास हज़ार एक ही जगह पे डाल दिए और वह स्टॉक अगर मान लीजिए दस परसेंट नीचे आ गया, बीस परसेंट नीचे आ गया और मान लीजिए दो तीन महीना अगर ऊपर नहीं चला तो समझ सकते हैं आप लोगों को लॉस धीरे धीरे बढ़ता रहेगा। और जब भी देखते रहिएगा शुरू शुरू में कि लॉस इतना इतना इतना, तो हमेशा लॉस आपको दिखते ही रहेगा। और आप सोचिएगा कि पचास हज़ार लगा के गलती की है, पचास हज़ार मेरा डूब गया, बर्बाद हो गया, आप लोग पैनिक करिएगा, फिर उसके बाद निकलने की कोशिश करिएगा कि कैसे जल्दी सा पैसा ऊपर आ जाए, पैसा सत्ताईस सौ के ऊपर आ जाए स्टॉक, हम लोग निकल के छोड़ दें मार्केट, ये सब मार्केट ख़राब है। तो गलती ये हुआ कि मार्केट कुछ गलती नहीं है, मार्केट आप लोग गलती कर दिए कि सारा पैसा एक जगह डाल दिए। जी हाँ दोस्तों, सारा पैसा एक जगह डाल दिए। अगर इसी पैसा को आप पचास हज़ार को आप पाँच टुकड़ा में कर देते और दस दस हज़ार लगाते तो आप लोगों का पैसा ग्रो होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर सत्ताईस सौ पे दस हज़ार लगाते, मान लीजिए कि आप लोगों का दस बीस परसेंट नीचे आ गया, मान लीजिए छब्बीस सौ पे आ गया, फिर दस हज़ार डालते तो आप लोगों का पैसा समझ सकते हैं कि छब्बीस सौ पचास पे एवरेज होता, छब्बीस सौ पचास पे एवरेज हो जाता, फिर उसके बाद फिर नीचे गिरता, पच्चीस सौ पे आता, फिर एक दस हज़ार डाल देते तो मान लीजिए आप लोगों का फिर नीचे आ गया, फिर आप लोगों का एवरेज हो गया छब्बीस सौ पे, मान लीजिए छब्बीस सौ, तो अगर मार्केट फिर उसके बाद छब्बीस सौ पे आता है तो समझ सकते हैं आप लोग को तुरंत प्रॉफिट में आ जाएगा। उसके बाद मार्केट सत्ताईस सौ पे जाएगा तो आप लोग को फिर प्रॉफिट में रहिएगा। जहां आप लोग सत्ताईस सौ पे बाई किए थे वहां पे आप लोग को प्रॉफिट मिल रहा होगा। तो समझ सकते हैं कि पैसा एक जगह डालना नहीं है और भारी रकम एक बार किसी भी स्टॉक में, एक स्टॉक में नहीं डालना है। जी हाँ दोस्तों, एक स्टॉक में नहीं डालना है।
छोटा छोटा अमाउंट डालना है। जिस तरह से दस दस पचास हज़ार को अब पाँच टुकड़ा में बदल दिए, उसी तरह से कोई भी स्टॉक को पाँच स्टॉक को अलग अलग पाँच स्टॉक को पचास हज़ार में दस दस हज़ार डाल सकते हैं, दो दो हज़ार, तीन तीन हज़ार डाल सकते हैं, जिससे और गिरे नीचे मार्केट में तो और नीचे डाल सके, जिससे एवरेज हो। तो इस तरह से अगर मार्केट में आप लोग समझ कर जानकर ये सब जानकारी लेकर अगर आइएगा मार्केट में तो आप लोगों को पैसा बनेगा। जी हाँ दोस्तों, पैसा दूसरा चीज़ बड़ी बात है कि आप लोगों को पैसा एक जगह नहीं डालना है। जितना भी आप लोग के पास फंड है, मान लीजिए पचास हज़ार, सौ, एक लाख, सौ सौ करोड़, दो सौ करोड़, जितना भी आप लोग के पास है, अब एक ही स्टॉक में डाल दिया और वो स्टॉक गिर गया, तो स्टॉक गिर गया पचास परसेंट, तो क्या कीजिएगा, बस लॉस में बैठे रहिएगा। तो उससे बढ़िया है कि मार्केट में थोड़ा सा पैसा डालें, पचास हज़ार है तो दस हज़ार डालें, बीस हज़ार डालें, नीचे रखने के लिए बीस हज़ार और डालेंगे। इस तरह से एवरेज होगा, आप लोग का ऊपर जाएगा तो मार्केट बढ़ेगा। तो इस तरह इस तरह से वर्क करिएगा तो मार्केट में प्रॉफिट में रहिएगा और हमेशा आगे तक चलिएगा, आगे तक बढ़िएगा और पैसा बनाइएगा। तीसरी बात है, तीसरी बात हम लोग अब बात करेंगे कि तीसरी बात क्या करना है। जी हाँ दोस्तों, तीसरी बात सबसे बड़ी बात, तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि हम लोग को जिस तरह से आप लोग अगर मान लीजिए फंड में फंड में पचास हज़ार लाकर आप लोग समझ रहे हैं कि पचास हज़ार लाकर, पचास हज़ार लाकर हम लोग ट्रेडिंग शुरू करते हैं, पचास हज़ार ट्रेडिंग शुरू करते हैं और मान लीजिए कि फंड का पैसा चार पाँच स्टॉक में लगा दिए, एक दो तीन कोई भी स्टॉक है उसमें लगा दिए, सब पैसा सब पैसा लगा दिए। फिर उसके बाद जो फंड में है मार्जिन, जी हाँ दोस्तों, आप लोग को ब्रोकरेज मार्जिन देता है पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार एक्स्ट्रा रुपया देता है मार्जिन कि आप लोग ये पैसा से लगाएं किसी स्टॉक में और आप लोग स्टॉक से बनाएं। तो ये गलती मत करिएगा कि जो मार्जिन है उसका यूज करके आप लोग किसी स्टॉक को ले लीजिएगा। स्टॉक तो ले लीजिएगा, उसके बाद अगर आप लोग सात दिन के अंदर उसको वो मार्जिन को पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार जो भी मार्जिन मिलता है उसको अगर आप लोग वापस नहीं करते हुए या स्टॉक अगर नीचे गिर गया उसको अगर नहीं बेचते हैं तो आप लोग तो वो पैसा आप लोग का मेन फंड से जो पचास हज़ार आप लोग लाए थे स्टॉक खरीदने के लिए मेन अकाउंट्स वो कटने लगेगा और आप लोगों को लॉस हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पूरा पैसा धीरे धीरे कट कर जीरो हो जाएगा। तो ये गलती मत करिएगा, ये गलती सबसे बड़ा गलती है कि ये कोई नहीं बताएगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ा गलती यही है कि ये कोई नहीं बताएगा, मैं खुद ये गलती कर चुका हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये गलती बहुत ही ज़्यादा बड़ा गलती है। जी हाँ दोस्तों, सभी गलतियों से सबसे बड़ा गलती यही है। आप लोग इसको बात को समझिएगा कि जितना भी अगर आप लोग फंड लेकर आए हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर फंड लेकर आए हैं दस हज़ार तो दस ही हज़ार से दस ही हज़ार से आप लोग किसी भी स्टॉक को बाई सेल कीजिए, उससे ज़्यादा पैसा का लीजिए ही मत। उससे ज़्यादा पैसा मार्जिन, वो मार्जिन देता है आपको एक्स्ट्रा दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार कि आप लोग उस स्टॉक खरीदिए और स्टॉक नीचे गिर जाएगा, उसके बाद आप लोग बेच नहीं पाइएगा और कहिएगा जब तक निकलेगा जब तक आप लोग को सात दिन पूरा हो जाएगा और कहीं उसको मार्जिन से आप लोग का पैसा काट जाएगा और फिर सीधा आप लोग का फंड से कटेगा और फंड कटेगा तो समझ सकते हैं कि कोई भी स्टॉक आपका लॉस में चल रहा है और वही स्टॉक उसी लॉस में बिक जाएगा, तो समझ सकते हैं फंड से भी गया और जो स्टॉक बाई किए तो उसमें भी लॉस हुआ, तो समझ सकते हैं कितना बड़ा लॉस हो गया। और धीरे धीरे वही पैसा को फिर उसके बाद जीएसटी वगैरह और टैक्स वगैरह काट काट कर आपको पैसा लॉस करके जीरो कर देगा और आप शेयर मार्केट में बर्बाद हो जाइएगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ा कारण बर्बाद होने का यही है कि मार्केट में आप लोग मार्जिन यूज कर लेते हैं। मार्जिन यूज नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, सीधा बात समझिए, आप लोग मार्केट में आए, फंड में दस हज़ार डाले, बीस हज़ार डाले, पचास हज़ार डाले, पचास हज़ार डाले, उतना ही से स्टॉक से बाई करना, उतना ही में स्टॉक में सेल करना है। उससे पैसा ज़्यादा में, उसके से ज़्यादा पैसा आप लोग को मार्जिन देगा तो उससे ज़्यादा का पैसा आप लोग यूज़ नहीं करना है। नहीं करना है तो नहीं करना है, समझ समझ लीजिए और भूलिएगा मत इसको। ये बात ये बात आप लोग अगर शेयर मार्केट में आ रहे हैं, आ गए हैं और आने वाले भी हैं तो सुन लीजिए, ये मार्केट में ये वर्क करता है हमेशा कि ये काम मत करना है। जी हाँ दोस्तों, ये काम करिएगा बर्बाद हो जाइएगा और कोई नहीं बताएगा फिर उसके बाद कि क्या करना है क्या नहीं करना है। आप लोग सीधा पैसा लॉस कीजिएगा, उसके बाद कोई कुछ नहीं कर पाएगा। ये जानकारी आप लोग लेना ज़रूरी है कि मार्केट में ये काम नहीं करना है। सब चीज़ बताएगा, सब कोई बताएगा आपको कि मार्केट में ये ये करो, ये करो, वो नहीं करो, लेकिन ये नहीं बताएगा कि मार्केट में ये नहीं करना चाहिए आने से पहले। तो आप लोग मार्केट में आ गए हैं तो आप लोग ये काम नहीं कीजिए, और मार्केट में आना चाहते हैं तो भी ये ज़रूरी है। और मार्केट में आप लोग नहीं भी हैं तो ये आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि आने वाले भविष्य में कोई भी ना कोई मार्केट में आ ही जाएगा, कोई ना कोई मार्केट में आने की सोच रहा होगा और मार्केट में आने के लिए सोचता होगा, तो उसको भी वीडियो देखना ज़रूरी है, क्योंकि ये बात जानना ज़रूरी है कि मार्केट में ये गलती नहीं करना है। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ा गलती तीन नंबर का, तीन नंबर में जो बताएँ उसको नहीं करना है। तीन नंबर की मार्क गलती नहीं करना है तो नहीं करना, समझ सकते हैं। चौथी गलती है कि आप लोग अगर Beginners हैं, जी हाँ दोस्तों Beginners हैं और नए नए मार्केट में आए हैं, तो सीधा आप लोग जल्दी पैसा कमाने के चक्कर में क्या करते हैं, सीधा ऑप्शन में घुस जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, सीधा आप लोग ऑप्शन में घुस जाते हैं। ऑप्शन ट्रेडिंग मतलब कि Nifty और Banknifty में, Nifty और Banknifty में ऑप्शंस बाइंग और सेलिंग करने लगते हैं, जिससे कि पैसा तो जल्दी बनता है लेकिन पैसा जल्दी भी जाता भी है। तो आप लोग ये जानकारी नहीं है कि आप लोग कि कहाँ से मार्केट बाउंस लेता है, कहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस लेता है, सपोर्ट लेता है, ये जानकारी नहीं होने के कारण आप लोग मार्केट में ऑप्शन बाई कर लेते हैं और पैसा आप लोगों का थोड़ा सा बनने के बाद थोड़ा सा लूज हो जाता है। पहले तो आप लोग का दो चार पाँच सौ बन जाएगा, आप लोग खुश हो जाइएगा, लेकिन उसके बाद आप लोग जो भी फंड लेके आइएगा दस हज़ार बीस हज़ार, सारा पैसा आपका लॉस हो जाएगा और आप लोग रोते रह जाइएगा और बर्बाद हो जाइएगा फंड चक्कर में। तो सबसे गलती ये भी नहीं करना है कि हम लोग को आते ही मार्केट में ऑप्शन बाई सेल नहीं करना है, पहले स्टॉक्स पे बाई जाना है, अच्छे अच्छे स्टॉक पे। जैसे अब दस हज़ार लाएँ तो अच्छे अच्छे स्टॉक, Reliance, Titan, ऐसे स्टॉक को, अच्छे अच्छे स्टॉक को लेना है। एक ही स्टॉक, दो ही स्टॉक हो, एक सौ, दो सौ, पाँच सौ ही बने तो बने, उससे ज़्यादा भी नहीं, उससे बने, उसी से हम लोग बाई सेल करके सीखेंगे मार्केट को, आगे समझेंगे, फिर रिसर्च करेंगे कैसे ऑप्शन बाई होता है, कैसे ऑप्शन सेल होता है।
तब हम लोग मार्केट में दो तीन साल बिताएंगे, तब हम लोग ऑप्शन बाई सेल करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन बाई सेल कोई भी कर सकता है, बट मार्केट में आने के एक साल दो साल बाद नहीं, मार्केट में आने के तीन साल चार साल पाँच साल बाद आप लोग ऑप्शन में सीखिए, तब ट्राई कीजिए ऑप्शन। और Penny स्टॉक को भी आप लोग तीन साल चार साल बाद रिसर्च करने के बाद ही ट्राई कीजिए। तो आप लोग को दो चीज़ करना है, लेकिन उसके लिए दो साल तीन साल मार्केट को देना पड़ेगा, तब ये चीज़ वर्क होगा। और दो तीन साल दीजिए तो मार्केट में वर्क करेगा। लेकिन आप लोग को जो तीन नंबर का स्ट्रेटजी बताए हैं कि तीन नंबर में आप लोग ऑप्शन जो फंड मिलता है जो कभी मत उपयोग कीजिएगा, कभी मत यूज कीजिएगा, तो फ़ायदा में रहिएगा। उसके बाद हम लोग चौथा चीज़ के बारे में बात करेंगे। मेन चीज़ है कि चौथा चीज़ में क्या करना है। चौथा चीज़ में तो हम लोग बात हो गया, चारों चीज़ हम लोग को बात हो गया। जी हाँ दोस्तों, पहला चीज़ क्या बताएं, फिर से आप लोग एक बार सुन लीजिए। पहला चीज़ हम लोग क्या बताएं कि Penny स्टॉक नहीं लेना है। Penny Stock market में आने के मार्केट में आने के बाद तीन साल पाँच साल बाद Penny स्टॉक को बाई करना है। तीन साल पाँच साल के बाद Penny स्टॉक को बाई करना है। फिर दूसरा क्या बताएं कि एक जगह पैसा को किसी भी स्टॉक में फंड में एक एक ही फंड में पूरा पैसा नहीं डाल देना है। जैसे दस हज़ार है तो दस हज़ार एक ही स्टॉक को में नहीं डाल देना है। तीसरा चीज़ हम लोग क्या बताएं कि फंड फंड है जो फंड है उसको में अगर आप लोग को मार्जिन मिलता है, मार्जिन मिलता है तो मार्जिन का उपयोग नहीं करना है, मार्जिन का उपयोग नहीं करना है। और चौथा चीज़ हम लोग बताएं कि चौथा चीज़ हम लोग बताएं कि जो ऑप्शन है उसमें बाई सेल नहीं करना है, ऑप्शन में बाई सेल नहीं करना है। इसको भी दो तीन से पाँच साल के लिए सीखना है, वर्क करना है, तभी करना है। Penny स्टॉक सबसे बड़ा बात है कि Penny स्टॉक में हम लोग ले लेते हैं और फंस जाते हैं। Penny स्टॉक में रिसर्च करना अच्छा है, Penny स्टॉक रहा तो भी बाई करेंगे, पर उसमें भी अमाउंट डालेंगे जितना ही कि हम लोग पैसा डूबे तो फ़र्क नहीं पड़े। और हम लोग चार चीज़ के बारे में बात करने के लिए बोले थे, और लेकिन एक चीज़ हम लोग अपने तरफ से बता रहे हैं आप लोग को बोनस। जी हाँ दोस्तों, एक तरह एक बोनस देना चाहते हैं, बोनस टिप्स। जी हाँ दोस्तों, बोनस टिप्स, बोनस बोनस टिप्स, पांचवा बोनस टिप्स देना चाह रहे हैं। चार बात किए थे लेकिन पांचवा बोनस टिप्स जी हाँ दोस्तों, ये चीज़ है कि कोई भी अगर मार्केट में आ जाता है, जैसे जिस तरह से आ जाता है मार्केट में और दस हज़ार पाँच हज़ार लिया था उससे मार्केट में लगा देता है, और मार्केट में अगर मान लीजिए स्टॉक गिर जाता है या पैसा उसका बन जाता है, बीस हज़ार तीस हज़ार लगाने के बाद मार्केट में उसका पैसा बन जाता है, तो क्या करता है कि जल्दी पैसा कमाने के चक्कर में, जल्दी के चक्कर में, जी हाँ दोस्तों, जल्दी के चक्कर में, जल्दी के चक्कर में वो किसी से उधार ले लेता है या किसी से लोन ले लेता है, किसी से मांग कर, और वो जल्दी से पैसा लगा देता है स्टॉक में, और वो स्टॉक डूब जाता है, गिर जाता है और बर्बाद हो जाता है, तो आप लोग का पैसा भी बर्बाद हो जाता है। और ये स्टॉक, ये शेयर मार्केट में गलती मत कीजिएगा कि कि किसी से पैसा लेकर, किसी से उधार लेकर स्टॉक में लगा दिए और उसके बाद स्टॉक गिर गया, बर्बाद हो गया, चाहे आप लोग का पैसा बन भी सकता है उस पर तो। लेकिन ये रिस्क वाला काम है कि आप लोग अगर मार्केट में नीचे आ गया स्टॉक तो फंस गए तो क्या कीजिएगा, उसको पैसा तो दे नहीं पाइएगा और बेच कर दीजिएगा, सेल कर कर दीजिएगा तो वो स्टॉक गिरा हुआ रहेगा, तो आप लोग कहाँ से सेल करिएगा, और सेल नहीं कर पाइएगा और आप लोग को ज़बरदस्ती किसी न किसी कदम उठाना पड़ेगा, या तो मार्केट में सेल करना पड़ेगा या किसी को कुछ करना पड़ेगा, किसी से लेना पड़ेगा। तो ऐसा काम मत कीजिएगा कि Stock market में आकर इस तरह से काम नहीं करिएगा। Stock market में काम वही करता है जो आप लोग जो पैसा बचाते हैं। जी हाँ दोस्तों, पैसा बचाइए, पैसा काम करते हैं तो पैसा बचाइए, पैसा बचाइए, जितना पैसा बचाइए उतना ही पैसा स्टॉक में डालिए और उससे ज़्यादा मार्जिन का भी उपयोग नहीं कीजिए, ना किसी से लीजिए, उतना ही पैसा मार्जिन स्टॉक में डालिए। स्टॉक को अच्छा अच्छा स्टॉक बहुत सा यूट्यूब पे बताया जाता है, लेकिन अपना भी दिमाग लगाइए और अच्छा सा स्टॉक ढूंढिए और उसमें दो हज़ार पाँच हज़ार हर महीना करके, हर महीना करके दो चार पाँच स्टॉक ले लीजिए। उस हर महीना उसमें दो हज़ार एक हज़ार जो भी बचता है आप लोग का उसमें डालिए। नहीं हम लोग बोल रहे हैं कि दस हज़ार पचास हज़ार एक ही बार में एक ही स्टॉक में डाल दीजिए, वैसे भी नहीं करना है। हर महीने आप लोग को एक हज़ार एक हज़ार कर कर तो चार स्टॉक पाँच स्टॉक अच्छा पकड़ लीजिए, उसमें एक एक दो हज़ार डालते रहिए हर महीना, बस वो पैसा देखिए आप लोगों का जब मार्केट ऊपर बढ़ेगा, मार्केट एक बार रैली देगा तो मार्केट में देख सकते हो कि वही पैसा आप लोग का दस हज़ार का पैसा आप लोग का बीस हज़ार बन जाएगा। तो आप लोग को कुछ करना नहीं है, मार्केट बस सिंपल वर्क करता है कि मार्केट ज़्यादातर मार्केट हमेशा नीचे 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 आते रहता है। अगर उठता है मार्केट तो एक बार उठता है और इतना पैसा दे के जाता है कि चार महीना छः महीना एक साल दो साल भी अगर पैसा आप लोग का मार्केट में नीचे रहा, गिरा हुआ रहा स्टॉक, तो सिर्फ एक से दो तीन महीना में ही वो इतना स्टॉक बढ़ जाएगा कि आप लोगों को पैसा रखने का जगह नहीं मिलेगा। तो बस मार्केट में इसी तरह से वर्क करना है, इसी तरह से काम करना है और चार चीज़ जो बताया गया उसको ध्यान रखना है, उसको दिमाग में रखना है, उसको हमेशा दिमाग में रखना है और उस दिमाग में लेकर चलना है कि ये काम नहीं करना है। जी हाँ, ये काम नहीं करना है। तो अगर आप लोग चैनल में वीडियो अच्छा लग रहा है तो बने रहिए, और भी स्टॉक और भी स्टॉक और वीडियो आता रहेगा और भी सारा चीज़ जानकारी धीरे धीरे मिलता रहेगा। और बाकी टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, उससे जुड़ जाइए। आप लोग अकाउंट खोल लीजिए, ऐप का लिंक है इसमें, इसमें ऐप लिंक है एंजल वन का, उसको अकाउंट में खोलिए, बनाइए अकाउंट में, शेयर मार्केट में आइए। उसके बाद ये ये काम मत करिए और फंड बनाइए, पैसा जुटाइए। और आप लोगों को बाकी टेलीग्राम चैनल पे बताया जाएगा कि कौन सा स्टॉक लेना है, कौन सा स्टॉक बाई करना है, कौन सा स्टॉक सेल करना है, वो सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। करना कुछ नहीं है, बस आपको सिर्फ इसमें ऐप का लिंक है, उसमें जाइए, डाउनलोड कीजिए और शेयर मार्केट में आराम से आ जाइए। शेयर बाकी जो प्रोसेस है करके आ जाइए शेयर मार्केट में। उसके बाद टेलीग्राम में जुटे रहिए, आप लोग को स्टॉक बताया जाएगा। और बाकी जो प्रॉब्लम हो डायरेक्ट टेलीग्राम के डिस्क्रिप्शन में आप मेरा डायरेक्ट वहाँ पर पर्सनल एथी दिया हुआ है यूज़र नेम, वहाँ से जाइए डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हैं मुझे, कोई ऐसी दिक्कत होता। और बाकी सारा चीज़ आप लोग को जानकारी वहीं पे मिलेगी। और बाकी आप लोग शेयर मार्केट में आ जाइए, पैसा बनाइए, स्टॉक को धीरे धीरे बाई कीजिए, सेल कीजिए और बस ये चार जो गलती है और बोनस पाँच, ये कभी गलती मत करिए। मार्केट में हमेशा प्रॉफिट में रहिएगा, हमेशा मार्केट में पैसा बनेगा। मार्केट बस सिंपली वर्क करती है, मार्केट में कोई दिमाग पेची ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल काम है, सिंपल सा रूल है, सिंपल सी ये चीज़ करना है, ये चीज़ नहीं करना, ये दिमाग में रख के चलिएगा तो आगे प्रॉफिट में बनिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाकी वीडियो के नीचे ऐप लिंक है, ऐप नहीं है तो डीमेट अकाउंट खोलकर सीधा आप लोग मार्केट में आ जाइए। और सोचिए मत मार्केट में आने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मार्केट में आइए और पैसा कमाइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।